The Civilized Indian भाजपा शुरू से ही अपना पल्डा झारती रही है वो शुरू से ही इस बात पर जोड देते थे कि हमारे अंदर पड़िवार बाद नहीं है अटल जी किनके लिए खाएंगे किनको आगे अपनी पास करेंगे कि ना तो उनका घर है ना पड़िवार इसी तरीके से मुदी ज तरपर वोटों का चोट दिया सत्ता भी बदल गई 2014 के बाद भाजपा शाशन में आई नरेंदर मोदी नहीं परधान मंत्री के तौर पर चुने गए लेकिन 2014 के बाद भी अभी तक यानी के करीब करीब 10 सालों के बाद भी अभी भी भाजपा पड़िवार वाद के गुन ग लेकिन नोस्टेल्जिया सिर्फ एक तरफा है अपने बाड़े में कभी भी बात नहीं करते करेंगे भी नहीं और मीडिया क्यों करें बहला कोनी चाहता है बहला कि उसके पीटपर लात मार दिया जाये तब तक तो समझा जा रहा था यहां पर तो बहुत कुछ हो सकता है पे परिवारवाद नहीं कर रही है तो आप गलत हैं निता छोटा हो या बड़ा हो परिवारवाद तो परिवारवाद होता है आखिर भाजपा में क्या परिवारवाद नहीं है आईए इस पर एक नजर डालते हैं नामों की एक सूची देखते हैं जिसमें किस तरीके से भाजपा के अंदर परिवारवाद मौझूद है और उस पर अभी तक कोई बात नहीं कर रहा है। हम भी सोचे के लिए आते हैं आपके लिए परिवारवाद का लिस्ट भाजपा का जिसमें आपको मालूम चल सके कि हाँ भाई परिवार बात तो है और सत्ता दल के अंदर भी परिवार बात चल रहा है जिसके खिलाफ सकते से परधान मंत्री नरिंदर मोदी हैं अमित्सा हैं जेपी नड़ा जी हैं और बहुत से भाजपा के बड़े बड़े नेता हैं बहराल आईए एक नजर उस ताली बजाते हुए दिया था इनके पिता श्री भाजपा के आदमी थे भाजपा के नेता थे अब यह भी भाजपा के एक सम्मानित माननी और आदर्शवादी नेता हैं जो कि आए दिनी अनाफशना बयान देते हैं और इन्हें तो भाजपा ने अपने मंत्री मंडल का हिस मंत्री रही वसंद्रा राजेशिंद्या के बेटे दुस्वंत राजेशिंद्या रमन सिंग के बेटे अभिशेक सिंग साहिव सिंग वर्मा के बेटे प्रवेश वर्मा प्रमोद महाजन की बेटी पुनम महाजन वेद परकास गोयल के बेटे प्यूश गोयल ठागुर परस पसनामों से आपकी सोच तो बदलेगी नहीं लेकिन फिर भी ये बताना जरूरी है कि एक तरफा वाद विवाद करके कोई फायदा नहीं है बात तो दोनों पक्षके होनी चाहिए कॉंग्रिस ने पडिवारवाद किया है ये किसी से छिपा हुआ नहीं है लेकिन वो लोग जो खुद को पडिवारवाद के खिलाफ बताते हैं उन्हें एक नजर अपनी पार्टी में भी देनी चाहिए कि उनकी पार्टी के अंदर किस तरीके से पडिवारवाद का पैर चारो तरफ पसरा हुआ है उत्तर दक्षिन पूरब पश्चिम चारो अनेता कौन से पार्टी किस चीज़ के खिलाफ असल में है क्या वो सिर्फ राजनीती के लिए बातें कर रहा है जुमले के तोर पर या फिर सच में वो उस चीज़ के खिलाफ है उस चीज़ से उसे नफरत है बहराल इन सब बातों कोई फाइदा नहीं है लेकिन फिर भी एक फाइदा हो सकता है अगर आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो आप पढ़े ना पढ़े मैं ऐसी छोटी छोटी रिपोर्ट्स बनाऊंगा या किसी और की रिपोर्ट्स होंगी मैं पढ़के आप तक पहुंचाऊंगा और अगर आपको ऐसे सूचना चाहिए हू तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए घंटी वाले आइकन को भी बजा दीजिए और वीडियो शेर कर दीजिएगा ताकि और लोग भी जुड़ जाएं धन्यवाद